नमस्कार दोस्तों, मैं dr lalit kumar gangele अपने इस चैनल के एक और बहुत ही ज़्यादा डिमांड में रहने वाले वीडियो और एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देख चुके होंगे अब तक कि this video is about the hyperhidrosis. जी हाँ, hyperhidrosis. Hyperhidrosis का मतलब एक्सेसिव पर्सपायरेशन, पसीना जो है वो पसीना आने की जो टेंडेंसी है, ज़रूरत से ज़्यादा पसीना आने की टेंडेंसी, क्योंकि पसीना आने की टेंडेंसी जो है कहना ये गलत होगा क्योंकि हर व्यक्ति को पसीना आता है। तो एक्सेसिव जो पर्सपायरेशन की टेंडेंसी है उसको हम उसको हम मेडिकली hyperhidrosis बोलते हैं। अब जो भी आप जितने भी दर्शक इस चीज को देख रहे हैं, खासकर आम दर्शक भी, सिर्फ ऐसा नहीं कि डॉक्टर लॉबी के लोग जो इस वीडियो को देख रहे हैं वो अच्छे से समझते हैं कि आज की डेट में हमारी आबादी के बहुत बड़े हिस्से के अंदर hyperhidrosis as a pathological disease exist कर रहा है। तो ऐसा नहीं है कि ये बात सिर्फ डॉक्टर्स को पता है, आम व्यक्ति भी अच्छे से जानता है कि hyperhidrosis as a disease, as a pathology आज की डेट में हमारी आबादी के बहुत बड़े हिस्से को अफेक्ट कर करके बैठा है। अब hyperhidrosis को अच्छे से समझने के लिए अब यहाँ पे कुछ एक दो चीजें मैं जल्दी से बता देता हूँ कि what is the purpose of the perspiration. मानव के अंदर पसीना आना क्यों जरूरी था, मतलब हमारे को ईश्वर ने स्वेट ग्लैंड क्यों दी। तो हमको ईश्वर ने स्वेट ग्लैंड जो दी है वो हमारे बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करने के पर्पस से दी। और जैसा कि हम सब जानते हैं कि जब गर्मी का मौसम होता है, भर मार्च अप्रैल, अप्रैल मई की गर्मी, जब 45 48 डिग्री, अ, सेल्सियस टेम्परेचर होता है बाहर और गर्म लुएं चलती हैं, उस कंडीशन के अंदर हमको पसीना आता है। मतलब मानव के अंदर पसीना आने का सबसे मोस्ट कॉमन जो है वो है हॉट इन्वायरमेंट क्लाइमेट या हॉट इन्वायरमेंट टेम्परेचर। तो जब हॉट इन्वायरमेंट टेम्परेचर होता है बाहर और हमारे पास कोई भी हवा का स्रोत नहीं होता, कोई भी हमारे पास एयर कंडीशनिंग का स्रोत नहीं होता, फर्ज करिए हम रास्ते में सड़क पे घूम रहे हैं भर मई की धूप में, तो ये जो पर्सपायरेशन है तब हमको गर्मी लगती है, और जब हमको गर्मी लगती है तो हमारी बॉडी की जो स्वेट ग्लैंड है वो एक्टिवेट हो जाती है, पसीने की धाराएं बहने लगती हैं। और ये क्यों बहती हैं? जब हमको पसीना आ रहा होता है और हमको भले से गर्म हवा भी लगे तो गर्म हवा भी हमको ठंडक देती है और वो हमारी बॉडी के टेम्परेचर को कन्वेक्शन से हमारी हीट को खींच लेती है। इतना सा, इतना सा फंडा है कि मेरे को गर्मी लगी, मेरे को पसीना आया, जब पसीना आएगा, या फिर इसका एक दूसरा एग्जांपल आप देखिए आम जिंदगी में, रोज के रोजमर्रा की जिंदगी में, कि जब आप अपना मुंह धो लेते हो और मुंह धोने के बाद पंखे में आते हो तो आपको ठंडक लगती है। वो इसलिए लगती है कि जो मुंह के ऊपर पानी लगा है वो पानी के संपर्क में जब हवा आती है तो वो पानी के माध्यम से मेरी स्किन के नीचे की हीट को खींच लेती है। और अगर मेरे चेहरे पे पानी नहीं होगा तब आप कितनी ही हवा मारिएगा चेहरे के ऊपर, वहां से कन्वेक्शन से हीट नहीं खींच पाएगी, इतना सा फर्क है। तो जो दो मोस्ट कॉमन कंडीशन होती हैं, जिस कॉमन कंडीशन में एक मानव को पसीना आता है, उसमें से जो पहली है वो है हॉट एनवायरमेंट क्लाइमेट, और जो दूसरी कंडीशन है वो एक्सरसाइज करना। कि आप जानते हो जब जिम में अपन एक्सरसाइज करते हैं या फिर कार्डियो ट्रेनिंग करते हैं, साइकिलिंग हो रही है बहुत लंबी और रनिंग हो रही है, स्प्रिंटिंग कर रहे हैं, तो जब भी हम कोई फिजिकल एक्सर्शन का काम करते हैं, कारण वही है, बॉडी का कोर टेम्परेचर बढ़ना ही इकलौता कारण है जिसके कारण से किसी को पसीना आए। उसके अलावा कोई भी कारण नहीं है कि बंदे को पसीना आ जाए। जैसे कि हॉट इन्वायरमेंट क्लाइमेट हुआ तो हॉट इन्वायरमेंट क्लाइमेट में मेरी बॉडी का भी टेम्परेचर बढ़ा, उस क्लाइमेट को मैंने फील किया, मेरी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ा, बॉडी का टेम्परेचर बढ़ा तो बॉडी से स्वेटिंग हुई, क्यों? कन्वेक्शन से हीट को डिसिपेट करने के लिए। इन द सेम मैनर जब मैंने कार्डियो करा, रनिंग करी, स्प्रिंटिंग करी और साइकिलिंग करी फास्ट लंबे समय तक, तो मेरी बॉडी का कोर टेम्परेचर बढ़ जाएगा, हाइपरथर्मिया बोलते हैं। ये वो फीवर वाला नहीं है, इसमें कोर टेम्परेचर बढ़ रहा है, क्यों? मैं एक्सरसाइज कर रहा हूं। जब मेरा कोर टेम्परेचर बढ़ेगा तो फिर बॉडी को लगेगा कि बॉडी हीट अप हो गई, उसको कूल डाउन करने के लिए बॉडी स्वेटिंग का फिनोमिना, पसीना छोड़ने लगेगी, और उस पसीने के संपर्क में जब आपके जिम में चलने वाले वो छोटू से पंखे की हवा लगेगी तो आपका हीट डिसिपेशन होगा कन्वेक्शन के थ्रू। मतलब हवा जब आपकी स्किन के संपर्क में आएगी जहां पे पसीना चिपका है तो वो पसीने के माध्यम से हीट को खींच लेगी, इसको कहते हैं हीट के डिसिपेट होना। तो ये है फिजियोलॉजी ऑफ पर्सपायरेशन। और जो एक तीसरी कंडीशन है जहां पे पसीना छोड़ देता है आदमी, वो है एंक्शियसनेस में या स्ट्रेस में या फियर में। ये तीनों इमोशनल कॉज, ये न्यूरोजेनिक मैकेनिज्म से होता है, ये ये नर्वस सिस्टम करता है, सिंपैथेटिक पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम करता है कि जब भी मैं स्ट्रेस में रहूंगा, एंग्जाइटी में रहूंगा या फिर मैं फियर में रहूंगा तो मेरे को पसीना आने लगेगा। तो एक आम आदमी के अंदर जो स्वेटिंग या हाइड्रोसिस जो होता है उसका मैकेनिज्म ये होता है कि या तो एनवायरमेंटल हीट के कांटेक्ट में आए, हॉट वेदर के कांटेक्ट में आए पहली चीज, या तो वो फिजिकल एक्सर्शन करे, रोबस्ट एक्सर्शन, बहुत ज्यादा एक्सर्शन करे दूसरी चीज, या फिर वो बंदा स्ट्रेस में, फियर में और और एंग्जाइटी में रहे तीसरी चीज। ये तीन ही कंडीशन है जिससे हमारी बॉडी के अंदर स्वेटिंग होती है। और ये जो स्वेटिंग करना है इसका मेन पर्पस होता है हीट को डिसिपेट करना। अब एक छोटी सी चीज यहाँ पे सामान्य ज्ञान के लिए बता दूं, बाकी जानवरों में भी अलग अलग मैकेनिज्म होते हैं हीट के डिसिपेशन के लिए, ये याद रखिए, है ना। वो ये मैकेनिज्म है कि जैसे डॉग जब दौड़ के आता है या डॉग को गर्मी लगती है तो डॉग ऐसे करता है, जीभ निकाल के हाँफता है, देखा है उसकी जीभ में से खूब लार टपक रही होती है। तो जब वो ऐसे कर रहा होता है तो उसकी जीभ से जो हवा कांटेक्ट में आती है वहाँ पे वो हीट डिसिपेशन का काम होता है, उसकी बॉडी को कूल डाउन करने का काम। एक और छोटा सा एग्जांपल, जो हाथी होता है, हाथी के कान इतने बड़े बड़े होते हैं, हाथी का जो बॉडी का कूलिंग मैकेनिज्म, जो हाथी का रेडिएटर फिट है वो उसके कानों में है कि बॉडी का पूरा ब्लड की सप्लाई हाथी के जो बड़े बड़े बिल्कुल पंखों के जैसे, जैसे वो पंखा झलते थे पुराने जमाने में, वैसे कान होते हैं। तो हा, हाथी का पूरा ब्लड जो गर्म खून होता है उन कानों में जाता है और हाथी अपने कानों को ऐसे फ्लैप करता रहता है, देखिएगा। तो वो ऐसे फ्लैप क्यों करता है? वो हवा से उसको मतलब झल रहा होता है, हवा के कांटेक्ट में का, कान फड़फड़ाता रहता है, हवा कांटेक्ट में आती है, उसकी बॉडी कूल डाउन। ये मैकेनिज्म है, this is the pathophysiology of the hyperhidrosis. अब hyperhidrosis नहीं, खाली हाइड्रोसिस या फिर स्वेटिंग की पैथोफिजियोलॉजी है ये, ठीक है। अब hyperhidrosis के बारे में साइंस को कारण नहीं पता। hyperhidrosis की परिभाषा है कि जब आदमी को excessive sweating होने की समस्या हो, जब एक व्यक्ति excessive sweating होने का विक्टिम हो, उस कंडीशन को hyperhidrosis बोलते हैं। और hyperhidrosis के सिम्टम बेसिकली बॉडी के चार पार्ट पे ही हमको देखने को मिलते हैं। पहला है हैंड, मतलब हाथ, हाथ का पंजा और हाथ। दूसरा है फिट, पैर, पैर का पंजा। तीसरा है फेस, मतलब चेहरा। और जो चौथा है वो है अंडर आर्म्स या आर्मपिट। ये चार जगह ही hyperhidrosis के पेशेंट को एक्सेसिव पर्सपायरेशन होता है। साइंस को अभी तक इसके होने का कारण नहीं पता है, ना साइंस को इसके होने का कारण पता है मॉडर्न मेडिसिन को, ना इसके ट्रीटमेंट के बारे में कोई जानकारी है। तो उसके बारे में से खैर कोई बात नहीं करेंगे। अब मैं कुछ चीज़ें यहाँ से गूगल से निकाल करके लाया हूँ आप लोगों के लिए हर बार की तरह कि hyperhidrosis is the excessive sweating that that is not always related to the heat and exercise. मतलब इस तरह का excessive sweating होने का पैटर्न जब एक बॉडी के अंदर मिलता है एक पेशेंट के अंदर, जो कि नहीं है रिलेटेड, वो ना ही रिलेटेड है एक्सेसिव एनवायरनमेंट टेम्परेचर से, ना ही वो रिलेटेड है एक्सरसाइज से। कोई टेम्परेचर नहीं बढ़ा, बंदा एसी में बैठा तब भी पसीने छोड़ रहा है, ठीक है ना, उसने कोई एक्सरसाइज करी ना कोई लेबर्ड एक्टिविटी करी तब भी वो पसीना छोड़ रहा है। मुझे याद है एक मेरी पेशेंट हुआ करती थी, उनने मेरे को बताया था hyperhidrosis, बोले अभी हाथ बैठी हैं वो सूखे थे, बोले सर अभी पसीना आ जाएगा आप देखिए। उनने क्या करा, हाथों को बस ऐसे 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 करा और ऐसे ऐसे करने के बाद जैसे आप अपने मोजे को गीला करने के बाद निचोड़ते हैं, उनने हाथ को इस तरह से यूं करा और इस तरह से यूं करा है, लिटरली बूंदे टपक गई पसीने की मेरे आंखों के सामने। तो इस तरह का ये होता है hyperhidrosis. तो साइंस को एग्जैक्टली अभी नहीं पता है कि इसका कारण क्या है। अब इसके अंदर साइंस ये बोलता है मॉडर्न मेडिसिन कि आपको इलाज कब कराना चाहिए, आपको कब समझना चाहिए कि यार ये आपके लिए एक प्रकार की प्रॉब्लम बनती जा रही है। तो वो चार फैक्टर हैं कि when sweating disrupt your daily routine, आपकी डेली रूटीन की ऐसी की तैसी इस पसीने ने कर दी है। जैसे कि मान लीजिए बच्चे को हाथ में पसीना आ रहा है तो वो हाथ में पसीना आ रहा है तो वो लिख ही नहीं पा रहा है, उसकी कोचिंग में जल्दी जल्दी मास्टर लिखवा रहा है पर इसके हाथ में इतना पसीना है कि इसका पेन फिसल फिसल जा रहा है, he is not able to write properly. दूसरा है when sweating causes emotional distress और सोशल विड्रॉल। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जरूरत से ज़्यादा स्वेटिंग अगर होती है तो जरूरत से ज़्यादा स्वेटिंग के दौरान हमारे साथ एक चीज़ क्या होती है कि ये, ये जो हमारा अंडर आर्म्स होता है, हमारा शर्ट होता है, उसके ऊपर एक स्वेट का पैच आ जाता है, पसीने का एक धब्बा आ जाता है, तो वो कहीं ना कहीं एक एम्बेरसमेंट मानते हैं सोसाइटी के अंदर, उसको एक एम्बेरसमेंट माना जाता है कि तो वो उसी की वजह से अगर आपको इमोशनल डिस्ट्रेस हो रहा है कि आपको पसीना ही पसीना पहुंच रहे हो, आप चार लोगों के बीच में डाइनिंग टेबल पे खाने को बैठे, किसी के एज ए मेहमान गए, अब आपको माथे से पसीना आ रहा है, आप माथे से पसीना पहुंच रहे हो, आपको अंडर आर्म से पसीना आ रहा है, आपका पूरा शर्ट का वो अंडर आर्म का पैच गीला पड़ा हुआ है, तो आदमी आपसे सवाल करता है क्या हो गया, आपको घबराहट हो रही है क्या, आपको पसीना क्यों आ रहा है, घबरा जाएगा सामने वाला देख। और इसी की वजह से एक प्रकार का इमोशनल डिस्ट्रेस पैदा होता है, which is the cause you suddenly begin to sweat more than usual. एकदम से कल तक आपको पसीना नहीं आ रहा था या पिछले महीने तक नहीं आ रहा था, यकायक आपके साथ ये स्टार्ट हो गया। और lastly you experience night sweat for no apparent cause, क्योंकि जो नाइट स्वेट होता है दोस्तों, night sweat is associated with the risk of the tuberculosis. Night sweat is one of the important clinical sign of the TB. तो आपको नाइट स्वेट चालू होगा तो फिर आपको थोड़ा इन्वेस्टिगेट करा लेना चाहिए कि whether it is the hyperhidrosis या आपकी बॉडी में कहीं टीबी पल रहा है। एलोपैथी में कोई ट्रीटमेंट नहीं है, उसके बारे में कोई बात नहीं करेंगे, सीधे सीधे आते हैं HOMOEOPATHIC TREATMENT। और यहाँ पे मैं बड़ा सा शाउट आउट देना चाहूँगा इस चैनल के बैकबोन, क्योंकि ये बीमारी लिटरली मैं बता रहा हूँ, मैंने बहुत मेहनत करी, रिजल्ट मात्र 50-50% मिलते थे, क्लिनिकल रिपर्टराइजेशन करते थे पर्टिकुलर पार्ट पे परस्पायरेशन का, तब मेडिसिन देते थे। बट थोड़ी सी रिसर्च करी हमारे शिराज शेख सर जी ने, जो कि इस चैनल के पहले सपोर्टर हैं और बैकबोन हैं, और उनके हवाले से मुझे जो मेडिसिन पता चली वो है the two most important medicine indicated in the case of the hyperhidrosis are. जो पहली मेडिसिन है वो शिराज शेख सर जी ने रेफरेंस में मुझे बताई, उसके बाद मैंने केयरफुली बॉडी के अलग अलग पार्ट पे रिपर्टरी के अंदर hyperhidrosis को ढूंढा, मुझे वही मेडिसिन हर जगह लिखी मिली, दैट इज साइलीशिया। जी हाँ दोस्तों, साइलीशिया इन द थर्टी पोटेंसी। इससे आपको अपने पेशेंट को चार चार गोली दिन भर में दो बार देना है। और यहाँ डिस्क्लेमर है कि साइलीशिया के कॉन्ट्रा इंडिकेशन पे एक वीडियो बना हुआ है, क्योंकि बॉडी में कई ऐसी कंडीशन होती हैं जिन पे आप साइलीशिया मुंह उठा के नहीं दे सकते, पेशेंट को नुकसान हो सकता है। वो कौन सी है कंडीशन यहाँ मैं जिक्र नहीं करूंगा, उसके लिए चार मिनट का वीडियो है, ऊपर कार्ड में लिंक है, उस वीडियो को जाकर के देखिएगा। अगर कोई कॉन्ट्रा इंडिकेशन नहीं है आपके पेशेंट के साथ तो साइलीशिया इन द थर्टी पोटेंसी, चार चार गोली दिन भर में दो बार। और जो दूसरी मेडिसिन है वो मेरे आर एन डी का नतीजा है, मैंने किसी से शेयर नहीं करा, ना मेरे को जरूरत पड़ी, बट मुझे लगता है वो मेडिसिन बहुत इंपॉर्टेंट है, दैट इज ब्यूटेरिक एसिड। जी हाँ दोस्तों, ब्यूटेरिक एसिड। ब्यूटेरिक एसिड इसलिए, ब्यूटेरिक एसिड के अंदर एक मेंटल सिम्टम बड़ा प्रधान है जो कि है मेंटल स्ट्रेस के कारण ailment, most stressed out patient होता है ब्यूट्रिक एसिड मटेरिया मेडिका का। तो ब्यूट्रिक एसिड में लिखा है कि ड्यू टू स्ट्रेस उसकी बहुत सारे कारण होते हैं और hyperhidrosis का जो पेशेंट है वो न्यूरोटिक पेशेंट होता है। अभी तक हमको ये बात पता चली, क्योंकि ये जो ज-, जरूरत से ज्यादा पसीना एयर कंडीशनिंग में भी बैठ के आ रहा है, इसके पीछे इसका न्यूरोलॉजिकल मैकेनिज्म है और उसके पीछे कहीं ना कहीं स्ट्रेस है। That is why butyric acid in the thirty potency से भी आपको अपने पेशेंट को चार चार गोली दिन भर में दो बार देना है। इनिशियली ट्रीटमेंट बिना रुके दो महीने करना है। जी हाँ, सही सुन रहे हैं आप लोग। दो महीने पहले कोई हमको फीडबैक नहीं चाहिए, दो महीने पहले आपको कोई फीडबैक नहीं लेना है और दो महीने पहले आपका पेशेंट आपको अपनी शक्ल नहीं दिखाएगा। दो महीने में मैं इस बात का पूरा विश्वास दिलाता हूं, आपके पेशेंट के अंदर मोर देन फिफ्टी परसेंट रिजल्ट आ जाएगा। अगर वो आ जाता है तो और दो से ढाई या तीन महीने इलाज करिए और आपके पेशेंट को इस बीमारी से जिसको hyperhidrosis होते हैं इससे पूरी तरह पूर्णतः निजात मिल जाएगा। तो ये था एक छोटा सा वीडियो hyperhidrosis के ऊपर। आपसे मुलाकात होती है इस हफ्ते में इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो में जो आने वाले हैं और इस हफ्ते में होने वाले तीन तीन धमाकेदार live stream Q and A session में। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। नमस्कार।